नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT exam 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट 133 में, जिसकी संभावित परीक्षा अक्टूबर या नवंबर में होने वाली है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट 132 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला इसमें क्वेश्चन है, किसे कृष्णावतार के रूप में जाना जाता था? किसे कृष्णावतार के रूप में जाना जाता था? वल्लभाचार्य, चैतन्य, निम्बार्काचार्य या उपरोक्त सभी। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, चैतन्य को। तो भक्ति आंदोलन के ये महानतम प्रतिपादक थे संत चैतन्य। इनका जन्म पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में हुआ था चौदह सौ छियासी ईस्वी में। और इनका प्रारंभिक अगर नाम पूछेगा तो इनका प्रारंभ में इनका नाम था विशंभर, और बाद में चैतन्य के नाम से जाने गए। ये कृष्ण के अत्यंत भक्त थे और इन्हें जो है कृष्ण और विष्णु का अवतार माना जाता है। यहाँ पर क्वेश्चन कृष्ण और विष्णु, कृष्ण दिया है, अगर विष्णु भी देगा तो इसका भी आंसर चैतन्य होगा। तो इनको जो है कृष्ण और विष्णु का अवतार माना जाता है। तो इसमें आपका राइट आंसर बी हो सही होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, लोधियों की राजधानी निम्नलिखित में से कहाँ थी? लोधियों की राजधानी निम्नलिखित में से कहाँ थी? दिल्ली में, आगरा में, फतेहपुर सीकरी या अमृतसर। तो लोधियों की राजधानी कहाँ पर थी? दिल्ली में। इसका राइट आंसर ये सही है, दिल्ली में। तो बहलोल लोधी जो है चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में लोधी वंश की स्थापना की और पंद्रह सौ चार में जो है लोधी की राजधानी दिल्ली रही। पंद्रह सौ चार तक लोधियों की राजधानी कहाँ पर थी? दिल्ली। इसके बाद सिकंदर शाह लोधी आया और इसने आगरा की स्थापना की और पंद्रह सौ छः में आगरा को राजधानी बनाई थी। तो यहाँ पर लोधियों की राजधानी कहाँ थी? प्रारंभ वाला ही से पूछा है तो ये दिल्ली। क्वेश्चन नंबर तीन है, गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किस गुरु ने किया था? तो गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किस गुरु ने किया था? गुरु अर्जुन देव, गुरु रामदास, गुरु अंगद, गुरु गोविंद सिंह। तो गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया था गुरु अर्जुन देव ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए। तो गुरु अर्जुन देव जो है सिखों के पांचवें गुरु थे और इन्होंने जो विभिन्न तीर्थ स्थलों और वहाँ के गुरु मंदिरों की स्थापना की थी। सिखों के मूल ग्रंथ का नाम है आदि ग्रंथ, इसको कहा जाता है, का संकलन किए थे यही गुरु अर्जुन देव ने, जो सोलह सौ चार में इसका कार्य पूरा हुआ था।
क्वेश्चन नंबर चार है कथन कारण से। कथन दिया है अलाउद्दीन इक्ता और मुकद्दम की व्यवस्था को समाप्त नहीं कर सका। कारण दिया है परिस्थितियां इसके अनुकूल न थी। इसमें देखिए ए भी सही, आर भी सही और आर जो है ए की सही व्याख्या करता है, यानी कथन जो है कारण है, कारण कथन की व्याख्या करता है। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, कथन और कारण दोनों सत्य थे तथा कारण कथन की व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, शासक जिसके समय मुगल प्रांतों की संख्या सर्वाधिक थी। तो कौन ऐसा मुगल शासक था जिसके समय प्रांतों की संख्या सबसे अधिक थी? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा वह है औरंगजेब के समय। औरंगजेब के समय प्रांतों की संख्या कितनी थी? इक्कीस प्रांत थे औरंगजेब के समय। अकबर के समय अगर पूछेगा तो अकबर के समय बारह प्रांत थे। जहांगीर के अगर पूछता है तो जहांगीर के समय जो है सत्रह प्रांत थे, प्रांत या राज्य कह सकते हैं इसको। शाहजहां के समय पंद्रह थे पार्क प्रांत। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे अधिक पूछा है मुगल प्रांतों की संख्या तो औरंगजेब के पास थी कितनी? इक्कीस प्रांत थे। क्वेश्चन नंबर छः है, किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक, महमूद तुगलक या सिकंदर लोदी। किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? तो उस शासक का नाम है जिसने सिंचाई कर लगाया था वह था फिरोज तुगलक। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, फिरोज तुगलक। क्वेश्चन नंबर सात है, मुगल काल में काजी उल कुजात संबंधित था। तो मुगल काल में काजी उल कुजात किससे संबंधित था? न्याय से, धार्मिक मामलों से, सैन्य विभाग से या वजारत से। तो मुगल काल में काजी उल कुजात किससे संबंधित था? तो वो था न्यास, न्याय से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, न्याय। तो मुगल काल में काजी उल कुजात का साम्राज्य का प्रधान न्यायाधीश होता था ये, जो मुस्लिम कानून के अनुसार न्याय करता था और इसकी सहायता के लिए एक मुफ्ती भी रखा जाता था जो कानून की व्याख्या करते थे। लेकिन अगर देखा जाए तो मुगल काल में बादशाह राज्य का सर्वोच्च न्यायाधीश होता था, यानी सर्वे सर्वा बादशाह ही होता था। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, कबीर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? प्रयाग, काशी, मगहर, मथुरा। तो कबीर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी कहाँ पर? मगहर में। ऐसा मान्यता है या ऐसा माना जाता है कि कबीर की मृत्यु से पहले एक ऐसी मान्यता या धारणा प्रचलित थी कि अगर कोई व्यक्ति काशी में मरता है तो उसको स्वर्ग मिलेगा और कोई व्यक्ति मगहर में मिलता है मरता है तो उसको नरक मिलता है। तो इसी मिथक को तोड़ने के लिए कबीरदास ने जो है अंतिम समय में अपने जो है कहाँ बिताए? मगहर में, और मगहर में ही उनकी मृत्यु हो गई थी।
क्वेश्चन नंबर नौ है, सन 1775 में मराठों एवं अंग्रेजों के बीच हुए समझौते के अनुसार कौन पेशवा बना? माधवराव, नारायण राव, सदाशिव राव या रघुनाथ राव या रघुवा? इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, माधव राव। तो 1775 में मराठों एवं अंग्रेजों के बीच हुए समझौते के अनुसार पेशवा कौन बना? तो वो था माधव राव। तो इसका राइट आंसर ए सही होगा, माधव राव। क्वेश्चन नंबर दस है, शिवाजी के शासनकाल में कर वसूलने वाला अधिकारी था। तो शिवाजी के शासनकाल में कर वसूलने वाला अधिकारी का क्या नाम था या क्या कहा जाता था जो कर वसूलता था? कुलकर्णी, पटेल, नायक या अंगयार? इसमें आपका राइट आंसर बी सही है, पटेल। तो शिवाजी की लगान व्यवस्था में कर वसूलने वाले अधिकारी को पटेल या इसका एक और नाम था पाटिल भी इसे कहा जाता है। पटेल और पाटिल दोनों एक ही शब्द है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो पटेल या पाटिल होता था जो गांव के पैतृक अधिकारी होता था। इसमें आपका राइट आंसर बी सही है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सन अठारह सौ सत्तावन में झांसी के विद्रोह को किसने दबाया था? तो झांसी के विद्रोह को किसने दबाया था और वहाँ का झांसी का विद्रोह का नेतृत्व कर रही थी कौन? महारानी लक्ष्मी बाई। तो इनको कौन पराजित किया था? दिया है option colonel Neill, Hugh Rose, sir Outram या सोले। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ह्यूरोज। तो जनरल ह्यूरोज ने रानी लक्ष्मीबाई को पराजित किया था और झांसी के विद्रोह का दमन किया था। वहाँ पर एक स्टेटमेंट भी दिया था कि अपने दुर्जय शत्रु के बारे में कहा था जनरल ह्यूरोज ने कि यहाँ पर जो है औरत सोई हुई है जो विद्रोहियों में एकमात्र मर्द थी। इसका राइट आंसर बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, कथन कारण से। कथन दिया है राम सिंह कूका ने पंजाब में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था, ये तो सही है। कारण दिया है उनका उद्देश्य सिख धर्म में फैले भ्रष्टाचार को समाप्त करना था, ये भी सही है। ए आर दोनों से यानी कथन और कारण दोनों सही है। कथन कारण जो है कथन की सही व्याख्या करता है, इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित यूरोपीय व्यापारियों का आगमन क्रम बैठाना है। तो क्वेश्चन आसान है, लेकिन फिर भी कुछ लोग जो है कंफ्यूज में इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। अक्सर एग्जाम में बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन फिर भी कुछ लोग इसको गलत कर देते हैं, इसलिए क्वेश्चन को मैं इस वीडियो में डाला हूँ। तो चलिए इसको मिलाते हैं। सबसे पहले कौन आया था? सबसे पहले आपका पुर्तगाली, दो नंबर। पुर्तगाली के बाद कौन आए थे? डच आए थे, एक नंबर। इसके बाद अंग्रेज आए थे तीसरे नंबर पर, और चौथे नंबर पर आए थे आपके फ्रांसीसी। तो इक्कीस चौंतीस इसमें डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। दो एक तीन चार ये क्रम है आने का यूरोपीय व्यापारियों के, तो डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपना व्यापारिक कारखाना कहाँ लगाया? व्यापारिक कारखाना कहाँ लगाया? हुगली में, मुंबई में, सूरत में या बंगलोर में? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कहाँ पर? सूरत में, 1907 में। क्वेश्चन नंबर 15 है, फ्रांसीसियों का प्राचीनतम कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? फ्रांसीसियों का प्राचीनतम कारखाना कहाँ पर स्थापित हुआ था? मुंबई, पांडिचेरी, मद्रास या हुगली में? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, कहाँ पर? पांडिचेरी में। क्वेश्चन नंबर 16 है, ईस्ट इंडिया कंपनी एवं उनके बाद बनी कंपनी का विलय कब हुआ था? सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ एक, सत्रह सौ दो या सत्रह सौ बारह में। तो ईस्ट इंडिया कंपनी एवं उसके बाद बनी कंपनी का विलय कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह सौ दो ईस्वी में। इसका राइट आंसर सी होगा, सत्रह सौ दो ईस्वी। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में महालवाड़ी प्रथा लागू थी? महालवाड़ी प्रथा किस क्षेत्र में लागू थी? पंजाब, पश्चिमी उत्तर भारत, बम्बई, मद्रास या असम में? तो किस क्षेत्र में महालवाड़ी प्रथा लागू थी? तो उस क्षेत्र का नाम है पंजाब क्षेत्र। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पंजाब क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अस्थायी बंदोबस्त की स्थापना के समय जमींदारों को भूस्वामी मानने से किसने इनकार किया था? कॉर्नवालिस, जेम्स ग्रांट, मुनरो या जॉन शोर। तो अस्थायी बंदोबस्त की स्थापना के समय जमींदारों को भूस्वामी मानने से किसने इनकार किया था? तो वो था जेम्स ग्रांट। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, जेम्स ग्रांट। तो जेम्स ग्रांट जो राजस्व बोर्ड के एक प्रधान अभिलेखपाल जेम्स ग्रांट था ये। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, रैयतवाड़ी प्रथा लागू थी संयुक्त प्रांत में, आसाम क्षेत्र में, बंबई, मद्रास, पश्चिमी उत्तर भारत। रैयतवाड़ी प्रथा ये लागू थी कहाँ पर? बंबई एवं मद्रास में। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बंबई एवं मद्रास। क्वेश्चन नंबर बीस है और अंतिम क्वेश्चन है ये, इसको बीस मानिएगा। मंगल पांडे ने किस पदाधिकारी की गोली मारकर हत्या की थी? Sergeant major Hudson, colonel Campbell, colonel Strong, colonel Wylie. तो मंगल पांडे ने किस पदाधिकारी को गोली मारकर हत्या की थी? तो वे थे सार्जेंट मेजर हडसन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सार्जेंट मेजर हडसन को मंगल पांडे ने गोली मारकर हत्या की थी। तो ये इसका राइट आंसर होगा। ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।